ओम शांति। आपका प्रश्न है, आत्मा बिना शरीर के पार्ट बजा सकती है, फिर शरीर क्यों धारण करती? आत्मा बिगर शरीर बहुत सीमित कर्म कर सकती, वो केवल गति कर सकती है, परंतु उसे कोई एक्ट करना है तो चाहे वो अपने बनाए हुए शरीर का आधार ले या अन्य किसी शरीर का आधार ले सकती। उस शरीर के आधार पर ही वे देखती है, एक्ट करती है। वो शरीर बदलती रह सकती है, परंतु ये भी उस आत्मा का रोल, पार्ट निश्चित है कि अपने बनाए हुए शरीर से कैसे पार्ट बजाना है और पराए बनाए हुए शरीर से अपना पार्ट कैसे बजाना है। पार्ट तो बजाना ही बजाना है, परंतु पार्ट शरीर से ही बजेगा। अपने ड्रामा अनुसार, अपने रोल अनुसार वो अपना पार्ट बजाने के लिए शरीर का आधार लेगी। परम धाम से आना अर्थात शरीर का आधार लेना, और एक शरीर छोड़ने से पहले आप विश्वास कर सकते हैं, विचार कर सकते हैं, जब गर्भ तैयार है तीन महीने का, आत्मा शरीर बाद में छोड़ेगी, गर्भ पहले से तैयार है। उसने इधर से शरीर छोड़ा, एक ही सेकंड के अंदर सीधा गर्भ में प्रवेश किया। कर्म क्षेत्र तो शरीर के आधार पर है ना। शरीर के आधार पर इस संसार में कार्मिक अकाउंट बनना है। आत्मा का आत्मा के साथ कोई कार्मिक अकाउंट नहीं बनता। बनता आत्मा का है, परंतु आधार बनाने का शरीर होता है। परमपिता परमात्मा भी कहते, बच्चे मैं शरीर के बिना आपसे बात कैसे करूं? ये लिमिटेशन परमात्मा के सामने भी है, तो हर आत्मा के सामने भी। तो परमात्मा और आत्मा दोनों आत्मा है। संसार में पाठ बजाना है तो शरीर का आधार लेना होगा, सूक्ष्म शरीर का आधार लेना होगा। बिना आधार लिए काम नहीं चलेगा। और अच्छी तरह से समझना हो तो प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें। और यदि कोई प्रश्न हो तो 9213106986 पर केवल टेलीग्राम करें। 9650692270 पर केवल व्हाट्सएप करें, फोन नहीं। ओम शांति।